हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे इस चैनल Digital Work में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Mukhyamantri ABUA swasthya suraksha yojana के बारे में। जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता ही होगा कि झारखंड सरकार के द्वारा ये योजना लॉन्च की गई है। इस योजना के अंतर्गत झारखंड के राशन कार्ड धारकों का एक स्वास्थ्य कार्ड बनेगा। इस कार्ड के जरिए से आप एक साल में पंद्रह लाख तक का फ्री में इलाज करवा सकते हैं। तो इस वीडियो में देखने वाले हैं कि किस प्रकार से आप घर बैठे ही abua swasthya suraksha yojana का कार्ड बना सकते हैं ओटीपी के थ्रू या फिर बायोमेट्रिक के थ्रू। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Mukhyamantri ABUA swasthya suraksha yojana का ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ से आप खुद से किस प्रकार से कार्ड बना सकते हैं, इसके लिए आपको सबसे पहले एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बेनिफिशरी, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है, सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डालना है और ये जो कैप्चा दिया है ये यहाँ पर भरना है और लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करते हैं आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो abua swasthya suraksha yojana का जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर हम लॉगिन हो चुके हैं। इसके बाद जिसका भी आपको कार्ड बनाना है उसका राशन कार्ड नंबर यहाँ पर डालना है। ये जो कैप्चा दिया गया है इसे यहाँ पर भरना है, सर्च पर क्लिक करना है। आप जो भी राशन कार्ड नंबर डालेंगे उसका सभी डिटेल्स देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। उस राशन कार्ड में कितने मेंबर है, सभी का नाम, पति का या पिता का नाम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, फैमिली और मेंबर। यहाँ पर नॉट वेरीफाइड, नॉट वेरीफाइड लिखा हुआ देखने को मिलेगा और एक ई के वाई सी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक कार्ड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप जिसका भी कार्ड बनाना चाहते हैं उसके नाम पर यहाँ के वाई सी के ऑप्शन है, उस पर क्लिक करेंगे। उससे पहले आपको ये चेक कर लेना है जो भी डिटेल्स यहाँ पर दिखा रहा है जिसका कार्ड आप बनाना चाहते हैं तो उसका नाम और डीओबी और पति का या पिता का नाम आधार कार्ड से मैच कर रहा है कि नहीं। अगर मैच नहीं कर रहा है तो उसका कार्ड नहीं बनाना है, क्योंकि अगर उसका कार्ड आप बनाने के लिए ई के वाई सी पर क्लिक करते हैं तो वो पेंडिंग में चला जाएगा। तो यहाँ पर हम अभी इस व्यक्ति का कार्ड बनाना चाहते हैं, इसका नाम और पति का नाम डीओबी सब आधार कार्ड से मैच कर रहा है। तो अभी हम यहाँ ई के वाई सी पर क्लिक करेंगे। जैसे आप ई के वाई सी पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलता है ई के वाई सी करने का, एक ओ टी पी के थ्रू, दूसरा फिंगरप्रिंट के थ्रू। तो यहाँ पर जिसके आधार कार्ड पर मोबाइल नंबर लिंक है वो ओ टी पी के थ्रू कर सकता है और जिसके आधार कार्ड पर मोबाइल नंबर लिंक नहीं है वो फिंगरप्रिंट के थ्रू कर सकता है। तो अभी हम ओ टी पी वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। अगर इस ओ टी पी के थ्रू से नहीं बना तो फिर फिंगरप्रिंट के थ्रू से बनाकर आप लोगों को दिखाएंगे। जैसे आप ओटीपी वाला ऑप्शन पर क्लिक करते हैं यहाँ पर एक एग्री करने का ऑप्शन आता है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जिसका स्वास्थ्य कार्ड बनाना चाहते हैं उसका आधार नंबर यहाँ पर डालेंगे और यहाँ पर सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। ये सेंड ओटीपी का ऑप्शन एनेबल हो जाएगा जब आप आधार नंबर डालेंगे। यहाँ पर हम सेंड ओटीपी पर क्लिक कर चुके हैं। तो ये ओटीपी वाला ऑप्शन तो अभी काम नहीं कर रहा है, क्योंकि ओटीपी जब हम सेंड करते हैं तो मोबाइल में तो ओटीपी आ रहा है, लेकिन यहाँ ओटीपी टाइप करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो चलिए अब यहाँ फिंगरप्रिंट वाला ऑप्शन अभी देख लेते हैं। यहाँ फिंगरप्रिंट का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ आधार नंबर डालेंगे जिसका स्वास्थ्य कार्ड बनाना चाहते हैं। नीचे यहाँ एग्री का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और कैप्चर बायोमेट्रिक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ हमारे फिंगरप्रिंट पर लाइट जल चुका है और यहाँ पर फिंगर भी कैप्चर कर चुका है। अब देखते हैं कि ये के किस प्रकार से कंप्लीट हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिंगरप्रिंट के थ्रू ये के वाई सी कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ई के वाई सी डन सक्सेसफुली। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सोर्स डिटेल्स देखने को मिलेगा, जो आपके राशन कार्ड में डिटेल्स भरा हुआ है पहले से वो आएगा। और ये ई के वाई सी डिटेल्स जो आधार कार्ड में डिटेल्स है वो देखने को मिलेगा। ये सभी डिटेल्स 100% मैच होना चाहिए, तभी जाकर आपका ये कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर डिटेल्स मैच नहीं कर रहा है तो आपका ये जो कार्ड है वो प्रोसेसिंग अप्रूवल में चला जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 100% मैचिंग सोर्स देखने को मिल रहा है और यहाँ कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर क्लिक करके कार्ड डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है कार्ड नॉट जनरेटेड। इस कार्ड को डाउनलोड करने के लिए आपको फिर से बैक जाना होगा। तो यहाँ बैक टू सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद वही राशन कार्ड नंबर डालकर सर्च करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसका अभी हम स्वास्थ्य कार्ड बनाए हैं उसके यहाँ ई के वाई सी के आइकन पर ग्रीन टिक आ चुका है और ये डाउनलोड करने का ऑप्शन आ चुका है। इस पर हम क्लिक करेंगे तो इसका जो है स्वास्थ्य सुरक्षा कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो कार्ड है वो डाउनलोड हो चुका है। इस कार्ड को ओपन करके आपको दिखा दे रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो कार्ड है वो बनकर आ चुका है, abua swasthya card. यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले जिसका कार्ड बना है उसका नाम रहेगा, डीओबी रहेगा, जेंडर रहेगा, गांव का नाम रहेगा, जिला का नाम रहेगा। नीचे यहाँ पर एक आईडी नंबर देखने को मिलेगा जो हर कार्ड में यूनिक रहेगा, अलग-अलग रहेगा। तो इस प्रकार से आप abua swasthya card बना सकते हैं खुद से घर बैठे ही। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो की जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी और वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। हमारे इस चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें, एक अच्छा सा कमेंट भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।